दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. अगर देखा जाए तो मौजूदा जो भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार है, इसके अब तक के कार्यकाल में अगर किसी राज्य के गवर्नर की चर्चा होती थी तो वो उटपटांग बातों के लिए, विवादास्पद ढंग के कदमों के लिए। अब जैसे कई राज्यपाल ऐसे थे जो बिल्कुल शुद्ध रूप से भारतीय जनता पार्टी या RSS के किसी नेता की तरह बोलते थे, मंत्री की तरह भी नहीं, नेता की, कार्यकर्ता की तरह, बिल्कुल ऐसी भाषा, ऐसी उग्रता के साथ बोला करते थे। उनमें से कुछ अभी भी हैं गवर्नर और कुछ गवर्नरी अपनी समाप्त कर बंगाल की सेवा कर रहे हैं, बंगाल के में राजनीति कर रहे हैं, ऐसे भी कुछ गवर्नर। लेकिन मैं एक ऐसे गवर्नर के बारे में, एक ऐसे राज्यपाल के बारे में आज आ, कहने जा रहा हूं कुछ, जो पॉलिटिकल इश्यूज पर, सोशल इकोनॉमिक इश्यूज पर या केंद्र और राज्य के संबंधों को लेकर, पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं, कारपोरेट और प्रशासन, जो जिन प्रदेशों में वो गवर्नर रहे उनके प्रशासन के बीच के इश्यूज पर बोलकर और साहसिक ढंग का बयान देकर वो चर्चा में हैं। अब ये अलग प्रश्न है कि राज्यपाल को इस तरह का बयान देना चाहिए या संवैधानिक मर्यादा के तहत इस तरह के बयानों से बाज आना चाहिए। हम इस विषय पर आज नहीं जाएंगे। हम जाएंगे कि मेघालय के मौजूदा राज्यपाल satyapal malik जो बातें कह रहे हैं उन बातों का क्या मतलब है और क्यों भारतीय जनता पार्टी और RSS के नेताओं का एक सेक्शन उनसे बेहद खफा है। इतना ज्यादा खफा है कि RSS के बड़े प्रख्यात नेता, थियोरेटिशियन, जो कुछ समय पहले तक भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव ही नहीं थे, सबसे सेंसिटिव जो स्टेट्स इंडिया की हैं, बल्कि कंफ्लिक्ट जोन कहे जाने वाले जम्मू-कश्मीर के वो प्रभारी भी थे, नागालैंड से लेकर मिजोरम और तमाम नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के भी वो प्रभारी एक समय थे। मैं राम माधव की बात कर रहा हूं। राम माधव साहब ने तो इतने खफा हैं इस समय satyapal malik साहब से, गवर्नर साहब से, कि राम माधव ने राजकोट में 24 अक्टूबर को कहा कि भाई जरूरत इस बात की है कि सरकार satyapal malik जहां जहां राज्यपाल रहे, खासकर जम्मू-कश्मीर की चर्चा उन्होंने ज्यादा की है, फाइल की, डील की और तमाम रिश्वत की, तो इनके कार्यकाल की पूरी की पूरी जांच कराई जाए। वो अपनी सरकार से कह रहे हैं। उनका कहना है कि सरकार को इस मामले में satyapal malik के टेन्योर की, उनके कार्यकाल के सभी फैसलों की, सभी फाइलों के क्लियरेंस की जांच करानी चाहिए। राम माधव ने यह बात क्यों कही? क्योंकि उसके पहले 17 अक्टूबर को मलिक साहब ने, राज्यपाल मलिक ने जम्मू-कश्मीर के अपने टेन्योर के, अपने कार्यकाल को याद करते हुए उन्होंने एक खुलासा किया था, एक रहस्य उद्घाटन किया था कि वहां कुछ फाइल क्लियर करने के लिए उनको रिश्वत, मोटी रिश्वत ऑफर की गई। अब ये बात जब कोई governor कहे, वो भी सर्विंग governor कहे, तो इसको सनसनीखेज नहीं माना जाएगा। इसको वस्तुतः बहुत बड़ा रहस्योद्घाटक ही नहीं बल्कि एक चिंताजनक बात कही जाएगी, क्योंकि आफ्टर ऑल एक सर्विंग governor ऐसी बात कैसे कह सकता है। अब सच है नहीं सच है, यह जजमेंट करने वाला मैं कौन होता हूं? मैंने तो इसका तथ्य, तथ्यों की जांच पड़ताल नहीं की है। लेकिन एक बात राम माधव की सही है कि जांच होनी चाहिए, और मजे की बात है कि satyapal malik भी चाहते हैं कि जांच हो जाए। आज जब मैंने मेघालय के गवर्नर satyapal malik से बातचीत की तो उन्होंने बाकायदा मुझसे कहा कि वो बिल्कुल सहमत हैं, जो नेता या जो भी व्यक्ति चाहता है कि जांच कराई जाए मेरी, मैं इस मांग से सहमत हूं, मेरे पूरे कार्यकाल की जांच करा ली जाए और जिन विषयों को मैंने उठाया है उनकी भी जांच हो जाए। तो वो केंद्र से जांच की मांग कर रहे हैं, जांच की जो मांग की जा रही है उसका वो समर्थन कर रहे हैं। उनका कहना है कि इससे उनको कोई गुरेज नहीं है, बहुत अच्छी बात होगी ये। अब सवाल इस बात का है कि केंद्र सरकार क्यों नहीं जांच करा रही है? जिन मसलों को उन्होंने उठाया वो सिर्फ जम्मू-कश्मीर तक सीमित नहीं है। जम्मू-कश्मीर में बीमा संबंधी कोई मसला था इंश्योरेंस कंपनी का, या इंश्योरेंस के पूरे फैसले जो जम्मू-कश्मीर में लिए जाने थे, उस पर उन्होंने कहा भी कि उनके, उनके कदम की जानकारी, उनके, उनके विचारों की जानकारी केंद्र को बाकायदा समय रहते दे दी गई थी और केंद्र की ओर से उनको कहा गया कि किसी भी कीमत पर कहीं से भी कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए, सब कुछ फेयर ढंग से होना चाहिए। और उनके कारण ही आज जम्मू-कश्मीर में लोगों को फ्री इंश्योरेंस उपलब्ध है। ये बात आ, आ, माननीय राज्यपाल कह चुके हैं। लेकिन उन्होंने आज जो बात कही मुझसे, उनका ये कहना था कि वो जिन इश्यूज को उनको बोलने की बीमारी नहीं है, उनका कहना है कि वो वो इस तरह की बातों को बार बार बोलें ये उनका कोई आ, मकसद नहीं है। वो तभी बोलते हैं या बोलना चाहेंगे भविष्य में भी जब उनको कोई मुद्दा जरूरी लगेगा। जैसे उनका कहना है कि उन्होंने गोवा पर बोला है, जम्मू-कश्मीर पर बोला है और किसान आंदोलन पर बोला है। जब मैंने उनसे पूछा कि गोवा में भी आपने बीजेपी की सरकार को डिस्टर्ब किया, परेशान किया, जिस सरकार ने आपको गवर्नर नियुक्त किया है, आफ्टर ऑल आप केंद्र के नुमाइंदे हैं मेघालय में और मोदी सरकार ने ही आपको बनाया है गवर्नर, आप बीजेपी के नेता भी रहे हैं, समाजवादी पृष्ठभूमि का होने के बावजूद आप बीजेपी में शामिल हुए थे, तो आखिर ये चीजें आपने गोवा के बारे में बोल दी, जम्मू-कश्मीर के बारे में बोल दी कि आपके कार्यकाल में ऐसा हुआ था, इसकी क्या वजह है, क्या नाराजगी आपको है? उन्होंने कहा बिल्कुल नाराजगी नहीं है, बल्कि उनके कदमों से उनका तो कहना था कि केंद्र में जो टॉप लोग हैं उनसे बाकायदे उन्होंने उन्होंने अपनी एक एक ग्रीवांस या एक एक बात शेयर की थी। और उनका कहना है कि प्रधानमंत्री मोदी तो किसान आंदोलन के पहलू पर उनका कहना था कि प्रधानमंत्री मोदी जब गुजरात में चीफ मिनिस्टर थे तो एमएसपी को लेकर वो स्वयं बोला करते थे। तो मैंने किसान आंदोलन पर, ये उनका कहना है satyapal malik साहब का, कि मैंने इस किसान आंदोलन पर जो भी बातें कही हैं किसानों की मांगों के पक्ष में, वो दरअसल मांगे मौजूदा सरकार के सभी जो बड़े नेता हैं, टॉप लीडर्स हैं, उनको माननी चाहिए, क्योंकि वो तो जब विपक्ष में थे या जब वो राज्यों में थे तो यही बातें करते थे, एमएसपी की बात करते थे। satyapal malik ने कहा कि गोवा सरकार ने उस कार्यकाल में जो कुछ उन्होंने देखा, जो उन्होंने महसूस किया, उस पर उन्होंने अपनी बात कही। इसके अलावा उन्होंने किसी पर कोई कटाक्ष, किसी पर कोई व्यक्तिगत बात नहीं कही। तो ये दोनों जो मसले जम्मू-कश्मीर और गोवा के हैं, दरअसल चूंकि ये करप्शन से जुड़े हैं, ये अलग बात है कि जम्मू-कश्मीर में उन्होंने ऐसा होने नहीं दिया है, और उनकी वजह से उनका दावा है कि चीजें बेहतर रहीं। उन्होंने कुछ नेताओं का नाम लिया, कारपोरेट कंपनी का नाम लिया, एक बड़ी कंपनी का नाम लिया जो अखबारों में छपा भी है। हालांकि उन्होंने उस पूंजीपति का नाम पूरा नहीं लिया, सिर्फ सरनेम लिया। और बड़ा दिलचस्प मामला है कि एक एक राज्यपाल बाकायदे एक ये बता रहे हैं कि एक देश की बहुत बड़ी कंपनी और एक एक संघ के एक फंक्शनरी, एक नेता, एक प्रभारी, उन उनकी तरफ से उनसे संबंधित कुछ मामला था। अब ये संबंधित क्या है उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया था।
जिसके विषय में फिर एक बयान आ गया जिसकी हमने अभी चर्चा की और उस पर उनका यह कहना है। अब बिल्कुल आखिर में किसान आंदोलन का जो पक्ष है, किसान आंदोलन के बारे में उनका कहना है कि अगर किसानों की मांगों को नहीं जल्दी मांगा, माना गया तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की सरकार हारेगी चुनाव। ये भी वो कह चुके हैं। जब मैंने आज उनसे पूछा कि क्या आपको वाकई लगता है कि किसानों की मांगे नहीं मानने पर ऐसी स्थिति हो सकती, तो उन्होंने कहा बिल्कुल वो स्टैंड करते हैं, क्योंकि किसान बहुत बड़ी संख्या है इस देश में, किसानों के प्रति आम लोगों की सहानुभूति है। उनका कहना है कि ये किसान केवल पंजाब हरियाणा के नहीं है, पश्चिम उत्तर प्रदेश के नहीं है, पूरे देश में किसान जो हैं इस मांग के पक्ष में है। और उनका कहना है कि अब तक 600 किसान उन उनकी उनकी मौत हुई है इस, इस पूरे आंदोलन के दौरान। इसके बावजूद उनका आंदोलन बिल्कुल शांतिपूर्ण और अहिंसक रहा है। ऐसे में सरकार को किसानों की अब और अवहेलना नहीं करनी चाहिए, उनको और ज्यादा तंग नहीं करना चाहिए, उनकी मांग माननी चाहिए। बिल्कुल चलते चलते दो तीन बातें और मैं कहकर अपनी बात खत्म करूंगा। गवर्नर साहब का कहना है कि वो इसलिए नहीं बोल रहे हैं कि वो चर्चा में आवे, बल्कि इसलिए बोल रहे हैं कि जनहित में ये जरूरी है। और मैं एक राजनेता के रूप में उनका कहना है, उनके शब्द कि और जनहित में चूंकि मैं पहले भी बोलता रहा हूं इसलिए अभी भी बोलूंगा। जिस दिन केंद्र सरकार कहेगी कि आप पद छोड़ दीजिए, आप तंग कर रहे हैं या परेशानी हो रही है आपके कारण, हम पद छोड़ने को बिल्कुल तैयार हैं। हम सब जानते हैं कि पहले उनको बिहार का गवर्नर नियुक्त किया गया, वहां से जम्मू-कश्मीर वो भेजे गए, उन्हीं के कार्यकाल में article 370 पर वो विवादास्पद फैसला हुआ जिसको चैलेंज करती हुई याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में दर्ज हैं। तो एक तरह से RSS बीजेपी का उन्होंने बहुत बड़ा एजेंडा एग्जीक्यूट करने में केंद्र को मदद दी satyapal malik ने, समाजवादी पृष्ठभूमि के satyapal malik ने। तो आज satyapal malik अगर ये कह रहे हैं कि सरकार को ये ये चीज माननी चाहिए, खासकर किसान आंदोलन के बारे में, तो मैं समझता हूं कि बहुत गंभीर बात है। उनका कहना है कि किसान आंदोलन के मुद्दे पर वो बिल्कुल खामोश नहीं रहेंगे। तो ये दोस्तों कुछ बातें नहीं जो satyapal malik से बातचीत जो मेरी हुई, फोन वार्ता, उसकी रोशनी में मैंने ये टिप्पणियां की हैं। और इनमें जो कश्मीर का मसला है और गोवा का मसला, गोवा की सरकार के कोविड नाइन्टीन के कार्यकाल के उस दौर में जब कोविड नाइन्टीन से पूरी पूरे देश के लोग तबाह थे, खासकर गोवा में भी ये हालात बने हुए थे, उस समय जो कामकाज गोवा सरकार का था उस पर उन्होंने एक बहुत तीखी टिप्पणी की है और वो करप्शन से संबंधित टिप्पणियां हैं। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।